नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 36 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है। वर्तमान समय में ये सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं, काफी दिनों से सरकारी नौकरी की तैयारी भी कर रही हैं, लेकिन किसी कारणवश जॉब नहीं हो पा रहा है। कुछ नंबरों से इनका निरंतर छूट जा रहा है, कुछ छोटे-छोटे मार्क्स से, एक दो नंबर से, तीन नंबर से इनका एग्जाम नहीं हो पा रहा है। तो ये जानना चाहती हैं कि ये समस्याएँ क्यों हैं और ये समस्याएँ कब तक रहेंगी, पहला चीज। दूसरा, नौकरी की प्राप्ति होगी अथवा नहीं होगी, क्योंकि आयु भी तो बढ़ती जा रही है ना, आयु किसी के लिए किसी का वेट थोड़ी करती है, और विशेषकर ये अधिकारी बनने के लिए प्रयासरत है। और ऐसे बहुत से युवागण होंगे, ऐसे बहुत से एस्पिरेंट होंगे जो आज वर्तमान समय में भी सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हों, लेकिन किसी कारणवश उनका छूट जा रहा होगा, उनका नहीं हो पा रहा होगा। तो वो भी इस प्रकार के असमंजस में होंगे, इस प्रकार की स्थिति में होंगे कि आखिर इसका क्या वजह है, आखिर उनके ज़िंदगी पर यह समस्याएँ क्यों आ रही हैं। तो आप बिल्कुल भी चिंता में ना रहें, आप बिल्कुल भी टेंशन में ना रहें, क्योंकि आपकी हथेली पर ही सब चीज़ रहता है कि आपको सफलता जल्दी मिलेगी या मध्यम आयु में मिलेगी या उसके बाद मिलेगी। तो मैं आज के वीडियो में इस बात को क्लियर करने का कोशिश करूँगा। जो युवागण है, जो तैयारी कर रहे हैं, अगर उनके हाथ पर भी ऐसी अवस्था हुई तो उनको शुरुआती दौर में थोड़ी असफलताओं का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन अगर कुछ अद्भुत अवस्था हुई तो शुरुआती दौर में भी सफलताओं का सामना करना पड़ सकता है। तो आज के वीडियो दोनों एस्पेक्ट से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले तो हम इनके हाथ पर बनने वाले कुछ ऐसी अवस्थाओं के विषय में बात करेंगे जो इनको बेशक बहुत सफल बनाएगा, जो इनको बेशक बहुत सफल सफल बनाएगा, इस बात की गारंटी है। तो पहले मैं पॉजिटिव बात बताता हूं, फिर इनका क्यों नहीं हो पा रहा है, इसकी क्या मेजर वजह है, इसके क्या मुख्य कारण है, उस पर भी मैं विचार करने का कोशिश करूँगा और चीज़ों को गहराई पूर्वक समझाने का और बताने का प्रयास करूँगा। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि इनके हाथ पर पॉजिटिविटी क्या है। और आपके लिए खुशखबरी है कि अभी आपका बेशक नौकरी नहीं हुआ हो, लेकिन आने वाले समय में आपका जॉब जरूर होगा। आप प्रयास करते रहो। लेकिन मेरा कुछ आपके लिए कंसर्न भी है कि आप हर एग्जाम दो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ आप अधिकारी का ही दो या सिर्फ आप अधिकारी ही बनो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। आप हर एक पेपर दो, हर एक एग्जाम दो, और क्लर्क लेवल के भी आपके हाथ पर योग है, अधिकारी के भी योग है। लेकिन मैं चाहूँगा कि जिसमें आपको पहले सफलता मिल रही है वो कार्य करो आप। सबसे पहले चीज़ आइए मैं पॉजिटिव चीज़ पर देखता हूं, विचार करता हूं।
तो पॉजिटिविटी में ना इनके सबसे पहले तो इनके सूर्य रेखा को देखो आप, ये एक सूर्य रेखा हो गई, फिर एक और सूर्य रेखा हो गई, दो सूर्य रेखा आपको दिखी, फिर देखना आप यहां पर से एक सूर्य रेखा हो गई, ये वाली एक सूर्य रेखा हो गई, फिर यहां पर से एक आपके फिर जैसी आकृति है जो कि कहीं ना कहीं उच्च सफलता को बताती है, लेकिन एक सर्टन आयु के बाद बताती है। ये लगभग 35 वर्ष के बाद जिंदगी पर सफलताओं को बताता है। लेकिन सूर्य रेखा है, फिर जैसी आकृति बन रही है, तो कहीं ना कहीं ये उच्च सफलता को बताता है। मैंने वरिष्ठ अधिकारी गणों का हाथ देखा है, बड़े-बड़े अधिकारी लोगों का हाथ देखा है, उनके हाथ पर फिश देखा है मैंने, सन माउंट पर फिश देखा है। ऐसा कोई बहुत जरूरी नहीं है कि अगर आपके हाथ पर नहीं है तो आप सफल नहीं हो पाएंगे, लेकिन है तो एक पॉजिटिव इंपैक्ट जरूर डालता है। और खास करके जब आपकी आयु 32 वर्ष के बाद की हो जाए तो ये ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट डालता है। मैं थोड़ा कॉन्फिडेंस से इस बार विषय में बात कर सकता हूं कि नहीं, आपका होने का काफ़ी चांसेस है। एक बहुत अद्भुत योग है, क्योंकि जब आपकी आयु बड़ी हो जाती है ना और आपको सफलता नहीं मिलती तो आपके मन में जो धुंधलाहट होता है वो तो होता ही है, और एक जो ज्योतिष है उनके मन में भी रहता है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो ये सब साइन जब दिख जाए ना तो फिर एक कॉन्फिडेंस मन में आता है, आपके भी और हमारे भी, कि नहीं ठीक है, ये आपको सफल बना सकता है, ये आपको सफलता दे सकता है, ये इस बात का कॉन्फिडेंस को बताता है। तो आइए हम उस विषय पर और विचार करते हैं आगे और क्या दिख रहा है मुझे। इसके उपरांत और भी चीजें इनके हथेली पर हैं जो कि पॉजिटिव के रूप में है, तो मैं वो भी आपको दिखाना चाहूंगा। एक उच्च, उच्च अधिकारी बनने हेतु, सरकारी क्षेत्र से सफलता हेतु वो भी एक महत्वपूर्ण साइन होता है। तो सबसे पहले चीज आप देखिए तो यहां पर से एक बहुत ही अच्छी आपकी भाग्य रेखा है जो कि जिंदगी के लास्ट तक चल रही है। अगर आप गौर करेंगे तो 36वें वर्ष के बाद ये भाग्य रेखा पतली हुई है, जो कि एक बहुत बड़ा बात है, एक बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट ये डालेगा अगर कोई भाग्य रेखा पतली हो जाए। और आगे भी ये भाग्य रेखा चल रही है, जिंदगी का लास्ट तक आपका भाग्य रेखा ज्यादा बेहतर कंडीशन में है, इवन ज्यादा अच्छे कंडीशंस में मैं इसको मानूंगा। तीन ब्रांचेस के साथ हैं जो कि बहुत अच्छा फलदायी होता है, बहुत शुभ फलदायी होता है। इसके उपरांत भी चीजें इनके हथेली पर हैं, जैसे प्रोग्रेस लाइन एक आयु के बाद इनके जीवन रेखा पर अवस्थित है, तो जिंदगी पर तरक्की और प्रगति को बताता है। उसके बाद एक बहुत ही अच्छी बुद्ध रेखा भी इनके हाथ पर बन रही है। यह बुद्ध रेखा इस बात का परिचय कराता है कि ऐसे व्यक्ति अच्छा पैसा कमाते हैं लाइफ में। अभी मैं अगर आगे देख लो इनके हथेली पर और भी क्या चीजें हैं जो मुझे दिख रही है, तो इनकी अच्छी आपकी प्रगति के योग ये लाइंस भी हैं जो जुपिटर पर हैं। इसके उपरांत उच्च अधिकारी बनने हेतु सिर्फ लाइन से बात नहीं चलता, लाइंस के साथ साथ प्लैनेट्स भी बड़े अच्छे होने चाहिए। अगर आपके ग्रह दृष्टिकोण से चीज़ें बहुत ही अच्छी सेटिस्फैक्ट्री हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा शुभ फलदायी होती है। तो अगर मैं आपके प्लैनेट्स को देख रहा हूँ तो एक ज़बरदस्त आपका शुक्र माउंट है और दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त है, चंद्रमा काफ़ी बढ़िया है, सन मरकरी अच्छी है। तो मतलब मैक्सिमम प्लैनेट्स, मैक्सिमम प्लैनेट्स आपके बहुत ज़्यादा अच्छे कंडीशंस में है, बहुत अच्छे कंडीशंस में है। तो ये इस बात का परिचय कराते हैं कि आपको ज़िंदगी पर सफलता तो मिलेगी, तो विलंब से क्यों मिली, इसको भी हम गहराई पूर्वक आपको समझाएंगे बहुत ही अच्छे तरीके से कि आखिर इसकी क्या वजह थी कि आपको इतना विलंब हो रहा है। ऐसे बहुत से एस्पिरेंट होंगे जिनका विलंब हो रहा होगा, इतना नहीं विलंब हो ही रहा होगा, तो वो भी इस बात को गहराई पूर्वक समझ लें कि सफलता में कौन सी रेखाएं अवरोध बनती है, सफलता में कौन सी रेखाएं अवरोध बनती है, कौन सी रेखाएं आपको तकलीफ देती है। तो मैं उसको भी आज बताने का और समझाने का कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले चीज तो ये होगी पॉजिटिविटी। अब पॉजिटिविटी के आधार पर मैं आपके सफलता को बता पा रहा हूं, लेकिन केवल पॉजिटिविटी से आप सफल नहीं होंगे, आपको निरंतर प्रयास भी करना पड़ेगा, आपको मेहनत भी करना पड़ेगा। तो बस वही बात है, आप मेहनत करो, आप मेहनत करो, आप सफल जरूर बनोगे। तो मेहनत तो सभी को करना पड़ता है, मैं इनके लिए भी ये बात कह रहा हूं। अब किस कारणवश इनकी जिंदगी पर असफलता इनको हुई है आज तक, क्यों नहीं सफल हो पाई है आज तक, ये एक बहुत बड़ा रीजन है, ये एक बहुत महत्वपूर्ण रीजन है। तो मैं देखता हूं इस बात को समझने का कोशिश करता हूं। तो जब भी मैंने इनके हाथ को देखा ना, तो यहां पर से ये देखो लाइन, ये वाली, इसको कहते हैं राहु रेखा। ये आपको परेशान करती है, ये आपको ज्यादा परेशान करती है। ये जब तक रहेगी तो सफलता ना के बराबर चांसेस है। तो ये एक बहुत बड़ी बात मैं आपसे कह रहा हूं कि ये जब तक रहेगी तो सफलता ना के बराबर चांसेस है, सफलता नहीं मिलती इस अवस्था में। राहु रेखा आपको ऑब्स्टेकल देता है, अच्छे योग को भी बर्बाद कर देता है, अच्छी अवस्था को भी धूमिल कर देता है, जिंदगी पर मुसीबतों का कारण बन जाता है। राहु रेखा है तो अशांति हो जाती है, पारिवारिक समस्याएं, फाइनेंशियल लॉस, कलह कचकच, इस प्रकार की सारी स्थिति को ये बताता है, सारी स्थिति को ये बताता है। तो यहां पर से ये चीज आपने देख लिया, जो कि आपकी राहु रेखा आपकी जीवन रेखा पर अवस्थित थी, जो ये राहु रेखा आपको जिंदगी पर तकलीफ देती है। अभी मैं थोड़ा आगे चल रहा हूं, और क्या वजह था, सिर्फ एक वजह से तो नहीं होगा, लेकिन ये वजह इनफ है आपको असफल बनाने के लिए, ये वजह इनफ है आपको असफलता देने के लिए, ये वजह इनफ है आपके जिंदगी पर तकलीफ को देने के लिए। ये भी आप दिमाग में बिठा के रखो, ये कंफर्म है हंड्रेड परसेंट। दूसरी वजह भी आपकी जुपिटर पर यहां पर से दबाव था, ये भी एक स्लाइटली रीजन बनता है, एक स्लाइटली रीजन बनता है ये भी असफलता को देने का, लेकिन ये मेजर रीजन नहीं बन पाता है कभी भी। खैर इस बात को लेके गहराई पूर्वक आप समझ लीजिए, अगर आपके जीवन रेखा पर राहु रेखा है तो ये आपको ज्यादा तकलीफ देगा। अगर आपके जीवन रेखा पर राहु रेखा है तो ये आपको ज्यादा तकलीफ देगा, ये आपको ज्यादा परेशान करेगा। चलो जी, ये हो गई बात।
ये हो गई नेगेटिविटी। तो डेफिनेटली आपको ज़िंदगी पर इस अवस्था में तरक्की तो नहीं देगा ये। डेफिनेटली इस केस में आपको ज़िंदगी पर सफलता नहीं मिलेगी, इस बात की भी गारंटी है। ये बात आपने दिमाग में बिठा के रख लो आप। अगर राहु रेखा होगी तो बिना उपाय के सफल नहीं होंगे। अगर राहु रेखा जब तक होगी तब तक के लिए आपको उपाय करना है, तभी जाके आपको सफलता मिलेगी। उपाय में महादेव को जल देना है, बाकी और भी प्लेनेटरी कंडीशंस के हिसाब से उपाय वगैरह होते हैं। ये एक यूनिवर्सल उपाय है कि महादेव को जल देना उचित रहता है इस केस में। तो ये ये हो गई दो महत्वपूर्ण चीज़ें। बाकी इसके लिए जो भी रेमेडी वगैरह है, जो भी इनके हिसाब से सजेस्ट होगा वो तो मैं करूंगा। तो अभी और भी चीज़ें थी इनके प्रश्न के रूप में कि इनको सफलता मिलेगी अथवा नहीं मिलेगी। देखिए मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ, सूर्य रेखा आपकी हृदय रेखा से ऊपर बहुत विजिबल नहीं है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, इसके नीचे सूर्य रेखा आपके हाथ पर जरूर है, विष्णु आकृति भी है, जो कि आपके लगभग 40 साल के बाद ही आप इस तरक्की को एक्सपेक्ट करो या फिर 36 के बाद एक्सपेक्ट करो, जो दो चीज़ें हैं। लेकिन अगर सूर्य रेखा हृदय रेखा से ऊपर रहती तो फिर अलग बात थी, तो आपको अर्ली एज में सफलता मिल जाती। जो भी एस्पिरेंट यूपीएससी, बीपीएससी, जेपीएससी इन चीज़ों के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, आरपीएससी, तो इन इन व्यक्तियों के लिए ना ये देखना महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर वो 28 और 27 वर्ष की आयु के हैं तो अगर उनके हृदय रेखा से ऊपर कोई सूर्य रेखा दिख रही है तो समझो उनको सफलता मिलेगी, जल्दी सफलता मिल जाएगी। लेकिन अगर उनकी हृदय रेखा से नीचे कोई उनको रेखा दिखेगी तो समझना उनको सफलता में प्रॉब्लम आएगा अर्ली एज में। आगे सफल मिल, आगे सफलता आपको प्राप्त हो सकती है, आगे आप जिंदगी पर सफल हो सकते हैं, लेकिन मैं अर्ली आयु की बात कर रहा हूं, 28 साल, 27 साल, 25 साल, इस आयु की मैं बात कर रहा हूं। तो डेफिनेटली आपके जो प्रश्न थे governmentjob को लेके, उसके योग आपके हाथ पर दिख रहे हैं और आपको सफलता ही 36 वर्ष की आयु के बाद मिलना था। ये भी आपके हथेली में था, ये भी आपके हथेली में चीजें अवस्थित थी। चलो जी, जी आपने देख लिया। अभी मैं आगे विचार करता हूं और भी क्या चीजें आपके हथेली पर अवस्थित है और भी क्या महत्वपूर्ण चीजें मैं आपके हथेली पर से देख पा रहा हूं और समझ पा रहा हूं। तो अभी आपके जीवन रेखा से मैं आपके आगे आगे, आगे की जिंदगी को बताऊंगा और मैं बताऊंगा आपकी राहु रेखा का आयु कब तक था, कब तक इसको मैं मानूं, कब तक इसको मैं समझूं और कब तक इसके लिए मैं कोई प्रेडिक्शंस दूं, और आगे कब से आपकी राहु रेखा हट रही है उस बात पर विचार करते हैं। तो सबसे पहले चीज आप देखिए तो यहां पर से इनकी मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा काफी इंडिपेंडेंट, तो ये बचपन से काफी इंडिपेंडेंट ख्यालातों की रही है। ये बचपन से काफी इंडिपेंडेंट ख्यालातों की रही है, अपने हिसाब से ही चली हैं और अपने हिसाब से आज भी चल रही होंगी। उसके उसके पहले कुछ प्रोग्रेस साइन आपके हथेली पर जरूर था, तो बचपन ठीक रहता लेकिन थोड़े स्ट्रगल लाइफ में जरूर रहते हैं, ये इस बात का परिचय तो कराता है। अब मैं थोड़ा सा आगे जब बढ़ा तो एक स्ट्रगल लाइफ में था, पारिवारिक स्ट्रगल जरूर था आपके जिंदगी पर।
एक दिक्कत आपके लाइफ में थी, वो लगभग आपके अट्ठारह वर्ष की आयु में था। अट्ठारह वर्ष के बाद फिर इक्कीस वर्ष में, मतलब निरंतर आपकी राहु रेखा ना इक्कीसवें वर्ष के बाद भी निरंतर आपकी राहु रेखा आपके छत्तीस, ये पैंतीस साल तक तो डेफिनेटली है, पैंतीस छत्तीस तक तो डेफिनेटली है। हाँ, पैंतीस छत्तीस के बाद तो राहु रेखा नहीं है। फिर एक आपके अड़तीस साल में कोई सफलता के योग है, तो मे बी ये आयु आपके लिए सफलता प्राप्त करने के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो। मे बी इस आयु में आप सफलता प्राप्त कर ले, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई बिल, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि आप सफल हो सकती हैं। आपके अड़तीसवें साल में एक तरक्की के योग तो हैं, और एक फिर उनचालीस साल में भी है, फिर आपके बयालीस के आसपास भी तरक्की का योग है, फिर आपके लगभग छियालीस में भी है, अड़तालीस में, पचास में है, फिर आपके तो चौवन में है, फिर तकरीबन आपके अंठावन में है, फिर ये पैंसठ में, पैंसठ के बाद भी लाइफ अच्छी है। मतलब एक आयु के बाद ना प्रोग्रेस ना इतनी बेहतरीन है, इतनी बेहतरीन है कि ये आपको उच्च सफलता प्रदान करा सकती है, ये आपको आधिकारिक सुख दे सकती है, ये आपको आधिकारिक सम्मान दे सकती है। जिस सम्मान के लिए आप निरंतर प्रयासरत है, जिस सम्मान के लिए आप निरंतर प्रयासरत है, वो सम्मान आपको ये रेखा दिला सकती है। ये बात भी तय है, ये बात भी एकदम तय, हंड्रेड परसेंट। तो ये वाली बात हो गई, ये पॉजिटिव इंपैक्ट है। और जब भी इतना पॉजिटिव इंपैक्ट एक सर्टन आयु के बाद दिख जाए ना, तो ये सफलता को दिलाता है, ये सफलता को दर्शाता और दिलाता है। तो मैं इस चीज से काफी खुश हूं, काफी आश्वस्त भी हूं कि अगर आपने मेहनत किया, देखो बिना मेहनत के लाइफ में कुछ नहीं होता। अगर आपने मेहनत किया, वो मेहनत में सार्थकता रही, सार्थक मेहनत यही हुआ कि आप टाइमली पढ़ाई कर रही हैं, रूटीन वाइज कार्य कर रही हैं, तब आपकी जिंदगी पर सफलता आपको मिल सकती है। चलो ये चीज हो गया। अभी मैं इनके हथेली का जनरल अध्ययन करूंगा, चीजों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा। तो वीडियो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। ये अगर स्क्वायर स्पा मध्यम एज का सफलता को पाते हैं, सारे प्लांट्स लगभग स्ट्रेंथ में, राज्यों कारक हथेली है। आज इनकी नौकरी नहीं भी है फिर भी इनको कंफर्ट में कोई दिक्कत नहीं होगा, कहीं ना कहीं से धन की प्राप्ति जरूर हो रही होगी, ये भी इस बात का परिचय कराती है। गुलाबी है, धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से जिंदगी पर धन जरूर आ जाता है। एक जबरदस्त थंब है और थोड़े से अंदर से कमजोरी के योग भी दिख रहे हैं मुझे। इच्छा शक्ति बड़ी प्रबल है, एक लाइन है तो काफ़ी ज़्यादा आप अपने ऊपर डिपेंडेंट रही है, अपने हिसाब से चली है और अपने हिसाब से ज़िंदगी पर तरक्की भी कर लेंगी। डिज़ायर्स के बड़े अच्छे योग है, व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी है, ये आपके महत्वाकांक्षी स्वभाव का परिचय कराता है। सेकंड फैलेंज बड़ा है, मांसल है तो ये इस बात का परिचय कराता है कि ऐसे व्यक्ति अपनी सम्मान की रक्षा कर पाएंगे, थोड़े गुस्सैल प्रवृत्ति के होते हैं या फिर अपने हिसाब से करने वाले होते हैं। हितैषी, हितैषी अपने हितैषी लोगों के साथ ही ये ज़्यादा संपर्क में रहते हैं, बाकी किसी के संपर्क में रहते भी नहीं है। तो ये वाली हो गई बात एक इंपॉर्टेंट। बाकी थंब बड़ा स्ट्रांग है तो ऐसे व्यक्ति को झुकाना असंभव है, ये अपने हिसाब से चलेंगे, झुकना इनके डिक्शनरी में नहीं है। बढ़िया थंब है, ये एक आधिकारिक थंब जरूर भी होता है। ऐसे व्यक्ति आधिकारिक आधिकारिक सम्मान को भी अपनी ज़िंदगी पर ज़रूर पाते हैं। मैं थोड़ा आगे चलूँ तो समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी, ऐसा व्यक्ति बहुत समझदार प्रवृत्ति के है, समझदारी से ज़िंदगी पर चलते हैं और समझदारी से आगे भी लाइफ में बढ़ना चाहते हैं। फिंगर पे खई रेखा, इंसान दिल के अच्छे, थोड़े गुस्सैल जरूर है, थोड़े इंट्रोवर्ट जरूर है, लेकिन हाँ दिल के बड़े अच्छे हैं। ये थोड़ा इंट्रोवर्ट नेचर को बताता है, लेकिन ये जो लाइन्स है ना ये आपके दिल के अच्छाई को बता रहा है। हाँ, आपके फिंगर टिप पर ना चक्र बड़े अच्छे बने हुए हैं, सूर्य पर्वत पर भी चक्र है जो कि बहुत ही अच्छी बात है, दो चक्र है। तो ये इस बात का परिचय कराते हैं कि जातक जिंदगी पर सफल जरूर होते हैं, इनके प्लैनेट्स का इनके जिंदगी पर अच्छा फल आ पाता है। ये छोटी है, ये बड़ी इंसान हिम्मती है, सैटर्न फिंगर लंबी है तो ये काफ़ी ज़्यादा हिम्मती भी है और मेहनती तो है ही, ये हिम्मत ये मेहनत को दर्शा ही रहा है। बुद्ध फिंगर थोड़ा छोटा है तो अर्लियर एज में थोड़े निर्णय लेने में परेशानी आती है, बत्तीस में साढ़े के आयु तक। हाँ, अगर केयर करके चला जाए तो आगे फिर निर्णय ठीक ठाक लेते हैं। फिंगर लंबे खड़े हैं, अच्छी क्रिएटिविटी अच्छी समझदारी का ये परिचय तो करा ही रही है। ऐसे व्यक्ति समझदार प्रवृत्ति के तो है ही, इस बात का परिचय कराती है। आगे मगर देखो तो बृहस्पति का यहाँ से दबाव तो थोड़े स्ट्रगल को बताता है, थोड़े धोखे के योग थे। बाकी ये कुछ प्रोग्रेस लाइन आप कहते नहीं पड़ती है जो जिंदगी पर तरक्की को बता रही है। फिर भी इस बृहस्पति का आपको उपाय करना चाहिए, मैं दे दूंगा। और एक ज़बरदस्त आपकी मस्तिष्क रेखा, दिमाग के तेज है। हाँ, थोड़ा तनाव में आप रही हैं, परस्पर तनाव में आप पैंतीस छत्तीस साल से ज़्यादा हैं, ये दो तीन साल से ये तनाव के योग को बता रहा है। बाकी कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा काफ़ी प्रबल है, थोड़ी भावुक है आप, बाकी फिर ये भी ट्रायंगल्स और नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा अच्छी होने से जातक दिमाग के तेज होते हैं, विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाले होते हैं और बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त था। थोड़े इरिटेट जल्दी होते हैं, गुस्सैल प्रवृत्ति की है आप, तो इस पर थोड़ा आपको नियंत्रण करना है। बाद बाकी अगर मैं आगे देखूँ तो यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती है। ज़बरदस्त भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक है। भाग्य का कुछ त्रिशूल का नुमा आकृति है जो एक सरकारी क्षेत्र से धन लाभ को ही बता रहा है, दो तीन क्षेत्र से पैसे को बता रहा है। कुछ मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स और शादी के विवाह वैवाहिक जिंदगी में थोड़ी प्रॉब्लम को ही बताता है पैंतीस साल की आयु तक। बाकी लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया है, आपके समझदारी का परिचय करा रहा है। एक फिश जैसी आकृति जरूर दिख रही है मुझे आपके हाथ पर, तो ये इस बात का परिचय जरूर करा रही है कि ऐसे व्यक्ति को सम्मान तो मिलेगा लेकिन थोड़े आयु के बाद। दो सूर्य रेखा है तो ये इस बात का परिचय कराता है कि ऐसे व्यक्ति को तरक्की तो मिलती है लेकिन हृदय रेखा तक रहने के कारण चालीस वर्ष के बाद मिलती है। आगे भी आपके दो दो सूर्य रेखा जो कि बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ से भी कुछ सूर्य रेखा के ब्रांचेस हैं, आपके टैलेंटेड होने का परिचय कराते हैं, जातक गुणी तो है। फिर आगे मैं देखो तो बहुत तेज है दिमाग की, दिमाग भी इनका तेजी से कार्य करता है। सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करने की इच्छा है और ये करते भी हैं। दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त और हाईली एनर्जेटिक, एनर्जी में किसी प्रकार का कमी नहीं। लाइफ में ये लोग एनर्जी से चलते हैं, पराक्रम रहते हैं और पराक्रमी व्यक्ति के रूप से देखे जाते हैं और एक प्रशासनिक विभाग में भी ये जा सकते हैं।
चंद्रमा बहुत प्रबल है, कुछ लाइंस आपके हाथ पर तो विशेषतम यात्राओं को बता रहा है। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से अच्छी नहीं थी, घर से दूर की उन्नति के योग थे, चूंकि चंद्रमा से भाग्य रेखा गई है, आगे भी भाग्य रेखा चल रही है बढ़िया। और एक बहुत जबरदस्त बुध रेखा है, लेकिन ये थोड़ी थोड़ी गड़बड़ भी हल्की फुल्की स्वास्थ्य की समस्या को बताता है, तो हेल्थ का केयर करें तो हल्की हल्की बनी रहेगी। बाकी छत्तीसवें के बाद भी आपकी भाग्य रेखा बहुत ज़बरदस्त है। मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग भी छत्तीस के बाद से बन रहे हैं। बुध रेखा विजिबल हो जाए तो और ज़्यादा बढ़िया है, फिलहाल अभी थोड़ी कम विजिबल है, जितनी ज़्यादा विजिबल होगी वो आपके लिए उतना ज़्यादा बढ़िया रहेगा। जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त, आयु दीर्घायु, ये टेंशन के योग बहुत जल्दी आपके खत्म हो रहे हैं। लग्जरी के सुख के लाइन है वो तो आपको मिलेगा। थोड़ा सा ये स्ट्रेस को दर्शाता जरूर है, ये लाइंस पारिवारिक वैवाहिक जीवन का स्ट्रेस इस बात का ये परिचय कराता है। बाद बाकी ये ये जो है ना, ये पैसे वाली रेखा है, जिंदगी पर पैसे आते हैं, लग्जरियस जिंदगी रहती है, शुक्र बढ़िया पर्सनैलिटी अच्छी होती है। हाँ, थोड़ा चिंता करने का आपका नेचर जरूर है, तो ज़्यादा टेंशन आप ना करें, नहीं तो ये रेखा आपको थोड़ा परेशान कर सकती है, हताश निराश कर सकती है। बाकी मंगल प्रबल है तो ये इस बात का परिचय जरूर कराता है कि ऐसे व्यक्ति चिंता करेंगे लेकिन फिर ये ठीक भी हो जाएंगे दूसरे ही पल, हिम्मती भी होते हैं, इस कहने का अर्थ ये है। प्रॉपर्टी आपका डेफिनेटली चालीस के बाद बढ़िया बनेगा, आप खुद से बनाएंगे अगर आप कुछ कार्य करती हैं तो। अगर आप कुछ कार्य में सफल नहीं हो पाएंगे तो कैसे बनाएंगे, लेकिन योग बन रहे हैं तो चालीस हो जाए बयालीस हो जाए, इसके बाद बनने के मूल चांसेस है। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मैं शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहता हूं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।